अगर आपका दिन घर से ज़्यादा स्कूल, कॉलेज या फिर ऑफिस में बीतता है और इस चक्कर में आप अपनी हेल्थ का ख्याल नहीं रख पाते तो ये वीडियो आपके लिए है। हम में से ज़्यादातर लोग अपने आप को यही एक्सक्यूज़ देते हैं कि क्योंकि हम घर से सारा दिन बाहर रहते हैं इसलिए हम खाने पीने का ध्यान नहीं रख पाते, क्योंकि बाहर तो कुछ ना कुछ खाया ही जाता है और तो और घर पर भी ज़्यादा टाइम नहीं मिलता कि हर रोज़ कुछ हेल्दी बनाकर ले जाएं जो कि पूरा दिन चल सके, इसलिए वही खा लेते हैं जो वहाँ मिलता है। पर अगर मैं आपसे कहूँ कि ऐसी एक या दो नहीं कि ऐसी कितनी ही हेल्दी चीज़ें हैं जो कि आप बाज़ार से रेडीमेड ले सकते हैं या फिर घर पर आसानी से बना ले जा सकते हैं। ये सारा दिन आपका पेट भी भरा रखेगी और साथ में आपकी बॉडी को ढेर सारा फ़ायदा भी देगी। ये वीडियो उन लोगों के लिए नहीं है जो वज़न घटाना चाहते हैं, बल्कि उन सब लोगों के लिए है जो अपना वेट मैनेज करना चाहते हैं, एक हेल्दी लाइफस्टाइल जीना चाहते हैं और अनहेल्दी खाने से होने वाली बीमारी से बचना चाहते हैं। अगर ये टॉपिक आपके मतलब का है तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये रूल बना लें कि आपको हर दो घंटे में कुछ ना कुछ खाना है और जो भी खाना है सिर्फ हेल्दी खाना है। आपने दिन में बड़े तीन मील लेने हैं, यानी कि ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर, और इस बड़े मील के बीच में तीन छोटे मील लेने हैं। अगर आपको लगता है कि दिन में छः मील खाने से आपका वजन बढ़ेगा तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप हेल्दी चीज़ें खाते हैं और रेगुलर खाते हैं तो इसे आपको ज़्यादा जल्दी भूख नहीं लगेगी और आप जंक फूड या स्नैक खाने से बचेंगे। इससे आप एक्स्ट्रा कैलोरीज भी नहीं खाएंगे और इसी में आपका वज़न भी कम होगा। जितने भी बड़े फिल्म स्टार हैं या सेलिब्रिटी हैं, उनकी अच्छी सेहत का भी यही राज है कि वो हर दो घंटे में कुछ ना कुछ ज़रूर खाते हैं, लेकिन सिर्फ हेल्दी, इसीलिए वो अपने आप को मेंटेन कर पाते हैं। ये लोग भी तो सारा दिन घर से बाहर रहते हैं, लेकिन फिर भी अपने खाने पीने का पूरा ध्यान रखते हैं। Number one, dry fruits. ये कैरी करने में भी आसान होते हैं और जल्दी ख़राब भी नहीं होते। ये आपको इंस्टेंट एनर्जी भी देते हैं और आपकी भूख भी नहीं बढ़ाते। हर रोज़ कम से कम चार से पाँच बादाम खाइए। भीगे हुए बादाम खाएं तो और भी बढ़िया है, नहीं तो ऐसे ही पैक करके ले जाए।
जब भी आपको मील्स के बीच में भूख लगे या शाम की चाय के समय कुछ खाने का मन हो तो आप बादाम खाइए। इसके अलावा आप वॉलनट और मूंगफली भी रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे ये बिना तले और बिना नमक के होने चाहिए। Number दो, कर्ड एंड बटर मिल्क। दही और छाछ भी आपको बड़ी आसानी से किसी कैंटीन और शॉप से मिल जाती है। घर से ले जाएं तो बहुत ही बढ़िया है, नहीं तो मार्केट से ही ले लें। खाने के साथ या खाने के बाद इसे ज़रूर खाएं। ये आपके खाने का स्वाद भी बढ़ा देते हैं और डाइजेशन भी अच्छा रखते हैं। नंबर तीन, हेल्दी सैंडविच। सैंडविच के नाम से तो वैसे ही मुंह में पानी आ जाता है, लेकिन जो बाज़ार से सैंडविच मिलता है आपको वो नहीं खाना। आप अपनी कैंटीन से एक हेल्दी सैंडविच भी बना सकते हैं। कोशिश करें कि आटा ब्रेड और मल्टी ब्रेड ही खाएं। उसमें ढेर सारे सलाद डलवा लें, जैसे खीरा, टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च इत्यादि। ध्यान रखें कि घी, बटर, चीज़ या मेयोनीज न लगवाएं, क्योंकि ये कभी-कभी तो ठीक है पर हर रोज़ नहीं। खाली सलाद के साथ हरी चटनी भी लगा ले तो भी बहुत बढ़िया बन जाएगा। इसके अलावा एक और ऑप्शन है, आप अपनी कैंटीन में जो भी दाल बनी हो, जो भी हेल्दी सब्जी बनी हो, आप उसका भी सैंडविच बनाकर खा सकते हैं। नंबर चार, बॉइल्ड एग। जो लोग अंडा खाते हैं उनके लिए ये भी बहुत बढ़िया ऑप्शन है, लेकिन ध्यान रहे आपने केवल बॉइल्ड एग ही खाने हैं, ऑमलेट नहीं। मील के बीच में या चाय के साथ आप दो बॉइल्ड एग ले सकते हैं। बॉइल्ड एग को मैश करके उसमें प्याज चटनी लगाकर उसका भी सैंडविच बनाकर खाया जा सकता है। और पाँच, सलाद। सलाद सुनने में तो बहुत बोरिंग लगता है, लेकिन आप इसे इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। खीरा, टमाटर, मूली का सलाद एक ऑप्शन है ही, लेकिन आप इसमें और भी कई चीज़ें डाल सकते हैं। उबले चने, राजमा, स्प्राउट, मक्के के दाने या पनीर डाल लेने से इसका स्वाद भी बढ़ जाता है और आपका पेट भी भरा रहता है और आपकी सेहत को भी फ़ायदा मिलता है। इसे आप ब्रेकफास्ट या लंच की जगह भी खा सकते हैं। नंबर छः, पनीर। पनीर भी एक हाई प्रोटीन फूड है जो कि आपकी बॉडी को इंस्टेंट एनर्जी देता है। हाँ, थोड़ा महंगा लगता है, लेकिन बाज़ार में बर्गर पिज़्ज़ा भी कौन से सस्ते हैं, पर पनीर खाने से आपकी बॉडी को कुछ फ़ायदा तो मिलता है। कच्चा पनीर तड़के वाली सब्ज़ी खाने से काफ़ी बेटर है, क्योंकि इसमें तेल और मसाले नहीं होते। आप कैंटीन से पनीर ले लें, उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लें और उसके ऊपर नमक और काली मिर्च डाल लें और ये खाने के लिए तैयार है। अगर ज़्यादा भूख लगी हो तो आप कच्चे पनीर पर चटनी लगाकर सैंडविच भी बनाकर खा सकते हैं।
Number seven, healthy snacks. अगर आप ऑफिस पे काम करते हैं तो आपकी डेस्क पर हेल्दी स्नैक्स ही रखें। बिस्किट नमकीन खाने की बजाय कुछ हेल्दी ऑप्शन रखें। आजकल मार्केट में बहुत से हेल्दी स्नैक्स आ चुके हैं, जैसे शुगर फ्री बिस्किट्स, ओट्स के बिस्किट्स, उसी तरह कई तरह के डाइट के नमकीन भी मिल जाते हैं। भुने हुए चने रखें जो आप बीच-बीच में खा सकते हैं, या भुने हुए मखाने भी रख सकते हैं जो सेहत के लिए बहुत ही बढ़िया होते हैं। नंबर आठ, ग्रीन टी। दिन में कम से कम एक बार ग्रीन टी ज़रूर लें। आपकी आधे से ज़्यादा बीमारी आपकी इस एक आदत से ठीक हो सकती है। इसके लिए आपको अपने पास ग्रीन टी बैग्स रखने हैं। एक कप गर्म पानी ले ले और उसे चार से पाँच मिनट के लिए डिफ्यूज़ कर दे और हो गई आपकी ग्रीन टी तैयार। ग्रीन टी आपकी रेगुलर चाय से कई गुना बेहतर है। अगर आपको इसका टेस्ट नहीं पसंद तो आप इसमें नींबू और शहद भी डाल सकते हैं। Number nine, seeds. कई तरीके के बीज भी हमारी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी हैं, जिन्हें हमें हर रोज़ खाना चाहिए, लेकिन इन्हें हम अक्सर अनदेखा कर देते हैं। ये कोई नई चीज़ नहीं है, लोग सदियों से खाते आ रहे हैं, लेकिन आजकल की जनरेशन के पास इतना टाइम ही कहाँ है कि वो बीज छीलने बैठे। इसके लिए बाज़ार में कई रेडीमेड पैकेट मिल जाते हैं जिनमें सभी तरीके के बीज होते हैं, जैसे तुलसी के बीज, अलसी के बीज, चिया सीड्स, खरबूजे के बीज इत्यादि। ये प्लेन भी मिलते हैं और रोस्टेड भी। इन्हें भी आप अपने पास रख सकते हैं और स्नैक के तौर पर हर रोज़ खा सकते हैं। Number ten, coconut water. नारियल पानी तो जैसे हमारी हेल्थ के लिए वरदान है। अगर आप हफ्ते में कम से कम तीन बार नारियल पानी पी लेते हैं तो इससे आपकी हेल्थ तो ठीक होती ही है, साथ ही आपकी स्किन पर भी ग्लो आ जाएगा। कॉलेज या ऑफिस से आते जाते आपके रास्ते में कोई ना कोई नारियल पानी वाला ज़रूर मिलता होगा। अगली बार उसे अनदेखा ना करें। इलेवन, फ्रूट्स। कुछ फल ऐसे हैं जैसे एप्पल, उन्हें हम ट्रैवल करते हुए भी आसानी से खा सकते हैं। उसी तरह आप केला भी अपने पास रख सकते हैं। केले में कैलोरीज ज़रूर होती है, लेकिन जो आप बाहर से जंक फूड खाएंगे ये उससे तो बेहतर ही है। अगर आपके पास टाइम हो तो आप कुछ फ्रेश कटे हुए फल भी साथ रख लें, जैसे पपीता, खरबूजा, तरबूजा और जो भी आपके घर में मौसम का फल हो वो आप साथ ले जाएं। फल जितना ज़्यादा खाएंगे उतना बढ़िया है। Number twelve, water. एक दिन में कम से कम आठ से दस गिलास पानी ज़रूर पिएं। अगर वजन जल्दी घटाना है तो गर्म पानी पिए और नहीं तो सादा पानी पिए। इसका आसान तरीका यह है कि आप अपनी ऑफिस डेस्क पर ही पानी की बोतल रख लें और पूरा दिन का टारगेट बना लें कि आठ घंटे में आपको इतना पानी पीना है।
काम के बीच में जब भी आपको ब्रेक लेना हो तो थोड़ा-थोड़ा पानी पीते रहे। शाम तक आपको पता भी नहीं चलेगा और आप अच्छी क्वांटिटी में पानी पी चुके होंगे। अब तक आपको पता चल गया होगा कि पूरा दिन बाहर रहकर भी आप अपनी सेहत का ख्याल रख सकते हैं। अनहेल्दी खाना खाना सिर्फ हमारी चॉइस है, ऐसा नहीं है कि ऑप्शन नहीं है। जो भी हेल्दी चीज़ें आसपास मिल जाएं उसमें आपके लिए क्या बेस्ट है ये आपको सोचना है। ऐसी और वीडियोस के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.